तुझे देखा तो ये जाना सनम।
बड़े बड़े देशों में ऐसी छोटी छोटी बातें होती रहती हैं।
दिलवाले दुल्हनिया ले जायेंगे एक रिकॉर्ड तोड़ और ब्लॉकबस्टर फिल्म। दिलवाले दुल्हनिया ले जायेंगे भारत की सदाबहार रोमांटिक फिल्म मानी गई। इस फिल्म ने अभिनेता शाहरुख खान और अभिनेत्री काजोल के अलावा इस फिल्म में काम करने वाले अन्य कलाकारों के करियर को भी नई ऊंचाइयां दी थी। बतौर डायरेक्टर आदित्य चोपड़ा की ये पहली फिल्म थी। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे दिलवाले दुल्हनिया ले जायेंगे के कुछ ऐसे unknown facts के बारे में जो शायद आप नहीं जानते हैं। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। शाहरुख खान और काजोल की फिल्म दिलवाले दुल्हनिया ले जायेंगे 19 अक्टूबर 1995 में रिलीज हुई। ये फिल्म हिंदी सिनेमा की सुपर डुपर हिट फिल्मों में शामिल हुई। हिंदी सिनेमा के बेहतरीन फिल्मों में से एक डीडीएलजे में अमरीश पुरी, अनुपम खेर, फरीदा जलाल, मंदिरा बेदी, करण जौहर, परमीत सेठी समेत कई कलाकार थे। मुंबई के मराठा मंदिर थिएटर में फिल्म 1000 सप्ताह से भी ज्यादा चली। फिल्म ने भारत में 58 करोड़ जबकि विदेश में 17.5 करोड़ रुपए कमाए थे। डायरेक्टर आदित्य चोपड़ा इस फिल्म में टॉम क्रूज को हीरो कास्ट करना चाहते थे। फिल्म का पहला टाइटल भी था the brave heart will take the bride. जाहिर है कि अगर टॉम क्रूज ये फिल्म करते तो ना तो शाहरुख जैसे फनी फेस बनाते और ना ही पीली सरसों के खेत में नाचते। पर हाँ, शाहरुख को फिर किंग ऑफ रोमांस का खिताब भी इतनी आसानी से नहीं मिलता। फिर यश चोपड़ा ने आदित्य को समझाया और बात शाहरुख पर जाकर अटकी। शाहरुख भी कहाँ इसके लिए आसानी से माने। आदित्य चोपड़ा को शाहरुख खान के साथ 4 मीटिंग करनी पड़ी, तब जाकर उन्होंने रोल स्वीकार किया। मतलब लकी थे शाहरुख जो किस्मत ने 4 बार उनका दरवाजा खटखटाया। अगर शाहरुख नहीं मानते तो आदित्य की अगली पसंद थे सैफ अली खान। इस फिल्म का फाइनल टाइटल अनुपम खेर की पत्नी किरण खेर ने दिया, जो था दिलवाले दुल्हनिया ले जायेंगे। फिल्म में पहनी शाहरुख खान की famous leather jacket Uday Chopra ने कैलिफोर्निया से 400 डॉलर में खरीदी थी। फिल्म दिलवाले दुल्हनिया ले जायेंगे में काजोल के मंगेतर कुलजीत का रोल पहले अरमान मलिक करने वाले थे, लेकिन वह स्क्रीन टेस्ट में पास नहीं हो सके, जिसके कारण यह रोल बाद में परमीत सेठी को दे दिया गया। दिलवाले दुल्हनिया ले जायेंगे मंदिरा बेदी की पहली फिल्म थी, जिसके साथ उन्होंने बड़े पर्दे पर अपनी एक्टिंग करियर की शुरुआत की थी। इस फिल्म के एक सीन में अनुपम खेर अपने बेटे शाहरुख खान को कुछ पढ़ाई में नाकामयाब लोगों के किस्से सुनाते हुए दिखाए गए। दोस्तों, वास्तव में उस सीन में अनुपम खेर अपने सगे अंकल के किस्से सुना रहे होते हैं, जो कि वास्तव में पढ़ाई में कमजोर थे।
शाहरुख खान को फिल्म दिलवाले दुल्हनिया ले जायेंगे के सुपरहिट होने के बाद ही किंग ऑफ रोमांस का खिताब मिला। इस फिल्म के निर्माता आदित्य चोपड़ा ने शोमेन राज कपूर से प्रेरित होकर फिल्म में शाहरुख खान का नाम राज रखा था। फिल्म दिलवाले दुल्हनिया ले जायेंगे का पहला गाना मेरे ख्वाबों में जो आए, उस गाने में काजोल को तौलिया पहनकर डांस करना था, लेकिन काजोल उस सीन को करने में झिझक रही थी। तब इस फिल्म के डायरेक्टर आदित्य चोपड़ा ने उन्हें भरोसा दिलाया कि वह इस सीन को क्लासिक तरीके से पेश करेंगे और उन्होंने ऐसा किया भी। इस गाने की शूटिंग के बाद काजोल ने यह गाना देखा तो वो बहुत खुश हुई और उन्होंने आदित्य चोपड़ा की तारीफ भी की थी। फिल्म दिलवाले दुल्हनिया ले जायेंगे का पहला गाना मेरे ख्वाबों में जो आए में काजोल ने जो सफेद स्कर्ट यानी कि व्हाइट स्कर्ट पहनी थी वह जानबूझकर छोटी रखी गई थी। इस फिल्म के डायरेक्टर आदित्य चोपड़ा को उस स्कर्ट की लंबाई से इतनी परेशानी थी कि डिजाइनर मनीष मल्होत्रा को स्कर्ट काटकर छोटी करनी पड़ी। इस चक्कर में ड्रेस काफी छोटी हो गई और काजोल को उसी में डांस करना पड़ा था। फिल्म दिलवाले दुल्हनिया ले जायेंगे की मेकिंग के वीडियो की एडिटिंग की जिम्मेदारी इस फिल्म के निर्माता ने उदय चोपड़ा और करण जौहर को दी थी और इस काम को करने के लिए दोनों ने खुद को कई दिनों तक कमरे में बंद रखा था। फिल्म डीडीएलजे का गाना रुक जा ओ दिल दीवानी की शूटिंग के दौरान अभिनेत्री काजोल से यह बात छुपाई गई थी कि गाने के अंत में शाहरुख खान उन्हें नीचे पटकने वाले हैं। इस फिल्म के डायरेक्टर आदित्य चोपड़ा ने जानबूझकर ऐसा किया था क्योंकि वह काजोल का इसमें रियल एक्सप्रेशन शूट करना चाहते थे और ऐसा ही हुआ। तो दोस्तों, इस गाने के लास्ट में जब राज सिमरन को नीचे पटकता है तो वह सिमरन यानी कि काजोल का रियल एक्सप्रेशन है। पहला रिकॉर्ड होने वाला गाना था मेरे ख्वाबों में जो आए। आदित्य चोपड़ा ने 24 बार आनंद बख्शी साहब से अलग-अलग लाइनें बदलकर ये गाना लिखवाया और फिर जाकर फाइनल किया। मेहंदी लगा के रखना गाने में काजोल के लिए मनीष मल्होत्रा ने हरे रंग का सूट डिजाइन किया, लेकिन आदित्य चोपड़ा वहां भी अड़ गए कि पंजाबी परिवारों की लड़कियां लाल, मरून या गुलाबी कपड़े पहनती हैं। सुपरहिट सॉन्ग तुझे देखा तो ये जाना सनम जिन पीली सरसों में शूट हुआ था वो गुड़गांव में है। आदित्य चोपड़ा ने शाहरुख का नाम फिल्म में राज रखा जो कि शोमेन राज कपूर से प्रेरित था। फिल्म में उनका पूरा नाम राजनाथ था जो कि 1973 की फिल्म बॉबी में ऋषि कपूर के नाम से प्रेरित था। तो दोस्तों, ये थे फिल्म दिलवाले दुल्हनिया ले जायेंगे से जुड़े कुछ इंटरेस्टिंग और सच्चे facts. आपको कौन सा फैक्ट सबसे ज्यादा पसंद आया और किस फैक्ट के बारे में आप पहले से जानते थे, मुझे comment में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।